दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज मैं आपको जंगली बैंगन का पौधा दिखा रहा हूँ। ये जंगली बैंगन जो है किसी को भी चाहिए तो वो फ्री ले सकता है मेरे से, लेकिन आपको उसके लिए क्या करना होगा ये मैं आपको बता दूँगा। और ये आप देख सकते हैं जंगली बैंगन जो होता है दोस्तों, वो उसका पौधा जो है एक वृक्ष बन जाता है, बहुत बड़ा वृक्ष बन जाता है और बहुत ही ज़बरदस्त होता है। इसमें आपको जो है हमें कमेंट करना है दोस्तों कि आप जो है वीडियो कहाँ से देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमें पता लगे कि हमारी वीडियो जो है कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। इसलिए जो है आप दोस्तों कमेंट एक प्यारा सा ज़रूर कमेंट कर दें यदि आपको जंगली बैंगन चाहिए तो। आप देखेंगे दोस्तों ये जो जंगली बैंगन है इसके असल में खाने के लिए कैसा लगता है दोस्तों, यह खाने के लिए कैसा लगता है, इसका जो है आ, कोई स्वाद नहीं होता, ना ही इसकी सब्ज़ी बनाई जाती है। सबसे बड़ी बात तो यह है। फिर हमारे मन में सवाल पैदा होता है कि जब ये खाने के लिए यूज़ नहीं होता तो इसको जो है हम क्या करेंगे लेकर। दोस्तों जो जानते हैं उनको पता है कि इसको किस लिए यूज़ किया जाता है। इसको दोस्तों टमाटर की, मिर्ची की और बैंगन की ग्राफ्टिंग करके जो एक नया पौधा, कलम वाला पौधा यह बनाया जा सकता है, जिस पे कि और बढ़िया तरीके से जो है अच्छा जो है फल लगता है। और यह एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है अच्छे पैदावार लेने का। किसान भाइयों को इसका बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा हो सकता है यदि वह इसको यूज़ करे तो। मैंने जंगली बैंगन का बीज फ्री क्यों देना स्टार्ट किया है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे फ़ोन आते हैं कि हमें जो है जंगली बैंगन का बीज लिया था और वो उगा नहीं। दोस्तों अमेज़न या फ्लिपकार्ट वाले क्या करते हैं, ऑनलाइन जब मंगाते हैं वो तो आपको ऐसा बीज दे देते हैं जो उगे ही ना, ताकि आपको पता ही ना चले। जब बीज जो है ग्रो ही नहीं होगा तो आपको कैसे पता चलेगा कि उन्हें जो है आपको नकली बीज दिया या क्या चीज़ उन्होंने दी है। इसीलिए जो है मैंने भी एक बार कोई गुलाब फूल मंगवाया था दोस्तों, गेंदे का फूल पर्पल, उन्होंने अपनी फ़ोटो में तो दिखा रखा था, लेकिन फ़ोटो के बजाय जब मैंने मंगवा लिया और जब उसको मैंने उगाया तो एक भी बीज नहीं होगा। उससे मैं समझ गया दोस्तों कि भी इन्होंने जो है पहले से ही फ्रॉड की सोच रखी है कि ऐसा बीज भेजो जो उगे ही ना, जब बीज ग्रो नहीं होगा तो जो है ऐसे ही फिर क्या कर पाएगा कोई भी, और ना ही कोई सोचने का टाइम रहता फिर कि भी अब क्या डुप्लीकेट था या क्या था दोस्तों। इसीलिए वो एक बहुत बड़ा फ्रॉड करते हैं। आपको इस चीज़ से बचना है। और जब आप बीज लेना चाहते हैं तो हमें जो है कमेंट बॉक्स में या फिर डायरेक्ट फ़ोन नंबर करके जो है बीज ले सकते हैं।
और ये देखिए, ये हमारा बीज जो है तैयार हो रहा है। मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको विश्वास हो जाए कि मेरे पास जो है पौधा लगा हुआ है। मेरे पास ये बहुत बड़े बड़े पौधे लगे हुए हैं और अब जो है कुछ बीज पीछे जो बना था, ये एक किस्म के बारह मासी होता है। यदि दोस्तों आपको ध्यान रखा जाए तो इसको जो है लगते रहते हैं, ख़त्म होते रहते हैं, लगते रहते हैं। इसलिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको जो है आप दोबारा फिर इसको ये बीज उतार लेंगे तो इसको फिर दोबारा से फिर बीज लग जाता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों इसमें भी तना छेदक और फल छेदक कीट जो है वो बहुत ज़्यादा अटैक करता है, उसी से जो है इसमें दिक्कत आती है, नहीं तो इसमें और कोई भी दिक्कत नहीं आती। बीज मुश्किल से तैयार होता है, बहुत ही हार्ड कंडीशन है इसकी बीज तैयार करने की। और आप देख सकते हैं कितना हेल्दी और कितना ज़बरदस्त पौधा है। दोस्तों यह पौधा जो है पाँच फीट तक चला जाता है और जब पौधा पाँच फीट तक चला जाए तो आप समझ सकते हैं कि आपको जो है इसका कितना ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है यदि इस पर ग्राफ्टिंग आपकी सक्सेसफुल रहती है तो। इसीलिए दोस्तों मैं कहता हूँ कि आप यदि इसकी ग्राफ्टिंग कर लेते हो या इसको ग्राफ्टिंग करके सक्सेस बना लेते हो तो आपके लिए बहुत ही फ़ायदे का सौदा रहने वाला है। कितना ज़बरदस्त इसका फ्लावरिंग होती है, कितना ज़बरदस्त फल लगता है, इसकी जड़ जो है वो रूट स्टॉक के ऊपर बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों।